Hello sun moon and rising Cancers, welcome to my channel Dream Tarot. ये आपके पार्टनर की current feelings के हवाले से TIMELESS COLLECTIVE MESSAGE है और ये एक GENERAL READING होगी जो कि आपसे रेजोनेट कर भी सकती है नहीं भी कर सकती। आप सिर्फ उन मैसेजेस को कंसिडर करें जो आपसे रेजोनेट करते हैं। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो उसको सब्सक्राइब करें, मेरे दूसरे चैनल्स को भी सब्सक्राइब करें, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आपको मुझसे पर्सनल रीडिंग चाहिए तो भी आप मुझसे मेरे इंस्टाग्राम पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। सो लेट्स सी ये क्या मैसेजेस आते हैं for Cancers persons current feelings. Please universe guide me, Cancers के पर्सन्स की current feelings क्या हैं for Cancers. Please universe guide me, Cancers partner current feelings for Cancers. Please universe guide me. Okay, underneath आपके पास है एट ऑफ पेंटिकल। तो आपके पार्टनर जो है वो अमेंडमेंट्स करना चाहते हैं इस रिलेशनशिप में, आपके बगैर वो अनस्टेबल फील कर रहे हैं। यस, वो लाइक बहुत ज़्यादा रिग्रेट्स में है कि आपसे जो रिलेशनशिप ख़त्म हुआ है, लेकिन स्टिल वो आपसे प्यार करते हैं, आप आपको याद करते हैं, आपके साथ रिलेशनशिप चाहते हैं, लेकिन वो डिसाइड नहीं कर पा रहे कि उन्हें क्या एक्शन लेना चाहिए। इसके अलावा हो सकता है उनको फाइनेंशियल इश्यूज़ भी हों जिसके लिए उन्होंने अपने आप को आम, काम में बिज़ी किया हुआ है। उनके पास बहुत ज़्यादा बर्डन है, वर्क ओवरलोड है, वो उसमें बहुत मेहनत करें, या फिर वो हो सकता है अपने अपने फाइनेंसेस को बेहतर बनाने के लिए इस वक्त बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। यस, वो आपके साथ स्टेबिलिटी चाहते हैं, वो आगे बढ़ना चाहते हैं। अगर आप दोनों में जो भी कॉन्फ्लिक्ट थे तो उनको रिजॉल्व करके वो आगे बढ़ना चाहते हैं, या फिर वो मूव ऑन कर, करने के हवाले से सोच रहे हैं। वो डिसाइड नहीं कर पा रहे कि उनको मूव ऑन करना चाहिए या आपके साथ दोबारा से सब कुछ ठीक करके आगे बढ़ना चाहिए। तो यस, उनके लिए चैलेंज है कि वो अपने अपनी नेगेटिविटी से बाहर नहीं आ पा रहे हैं, वो स्टक फील कर रहे हैं। अब वो इस नेगेटिविटी में रहना नहीं चाह रहे, वो स्टक भी नहीं रहना चाहते, वो वो आगे बढ़ना चाहते हैं। यस, उनके लिए अब स्टक रहना आ, बहुत बड़ा चैलेंज बन गया है। बहुत ज़्यादा लाइक वो अपने आप को पहले स्टक फील क्या करते थे, अब वो ऐसा स्टक नहीं रहना चाहते, वो आगे जाना चाहते हैं और ये उनके लिए चैलेंज है कि वो आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। यस, वो एम्परर की हो सकता है पास में उन्होंने वो आपको ईगो दिखाई हो और वो आपको शो कर रहे हैं कि वो एक एम्परर की एनर्जी में है, अपने अपने इमोशंस को वो हाइड करने कर रहे हैं। और या या और ये भी हो सकता है कि फाइनेंसेस का थोड़ा सा लैक है उनके पास, तो वो सोच समझ के अपने फाइनेंसेस को स्पेंड कर रहे हैं इस वक्त। इसके अलावा वो आपको शो नहीं करना चाहते कि इस वक्त उनके अंदर क्या चल रहा है। तो ये जैसे मैंने कहा कि फाइनेंसेस उन्होंने कहीं इन्वेस्ट किए हैं और उसका वेट है, उसके प्रॉफिट का वेट है, तो वो उसका वेट करें। इसके अलावा उनको लगता है कि इस रिलेशनशिप में अगर इन्वेस्ट करेंगे तो क्या उन्हें वो रिज़ल्ट मिलेंगे जो वो चाहते थे, इसलिए वो क्लोज्ड ऑफ हैं और वो अभी अपनी इमोशंस को ज़ाहिर नहीं करना चाहते। और यस, वो एक स्टेबल पर्सन बनना चाहते हैं। यस, वो आपके साथ कमिटमेंट तो चाहते हैं, वो इस रिलेशनशिप में इन्वेस्ट भी करना चाहते हैं, लेकिन उसमें अभी टाइम है। उनको लगता है कि शायद वो रिज़ल्ट नहीं मिल रही, लेकिन वो चाहते हैं आपके साथ स्टेबिलिटी, कमिटमेंट, आगे बढ़ना चाहते हैं। यस, let's see कि उनके ट्रू इंटेंशंस क्या हैं यहाँ पर। पास में वो शायद जस्ट राइट टाइम का वेट कर रहे थे, लेकिन अब वो स्टक रहना नहीं चाहते। वो पहले स्टक थे, राइट टाइम का वेट करते थे, शायद सिर्फ आपका इंतज़ार करते रहते कि आपकी तरफ से कॉल टेक्स्ट मैसेज आए। तो अब वो इस स्टकनेस को, ये उनके लिए चैलेंज बनी हुई है। अब वो आगे बढ़ना चाहते हैं, चाहे उनको खुद से कोई स्टेप लेना पड़े, लेकिन वो अभी कोई स्टेप ले नहीं रहे हैं। लेकिन आपके साथ कमिटमेंट चाहते हैं, ये उनको रियलाइज़ है और ये उनको अच्छी तरीके से पता है। क्रिएशन, तो यस, वो आपके साथ एक न्यू लाइफ क्रिएट करना चाहते हैं, अपनी लाइफ को आपके साथ क्रिएट करना चाहते हैं, या अपने आप को एक स्टेबल पर्सन, एक फाइनेंशियल स्ट्रॉन्ग पर्सन बनाना चाहते हैं। यस, अपनी ग्रोथ पे वर्कआउट करें। यस, वो सब कुछ अभी आपके साथ जो है um, अभी फोकस नहीं करें इस चीज़ पर, बस वो वो चाहते तो हैं, वो ये आपके लिए ही ये सब कर रहे हैं, वो अपने आप को स्टेबल आपके लिए ही बना रहे हैं। तो अभी अपनी ग्रोथ पे वर्क कर रहे हैं। उनको किसी बात का गम है, उनको ये गम है कि काश वो पहले ये की करते, यानी जो भी अभी वो कर रहे हैं वो काश उन्होंने पहले इस रिलेशनशिप में किया होता। और ये ग्रीफ भी है कि वो उस तरीके से चीज़ें वर्कआउट नहीं हुई जैसा उन्होंने चाहा था, लेकिन स्टिल वो ग्रोथ की के बारे में सोचते हैं। वन मोर कार्ड, डेस्टिनी। तो यस, उनको लगता है कि आप उनकी डेस्टिनी हैं, ये रिलेशनशिप उनका डेस्टाइन रिलेशनशिप है और आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं, एक दूसरे के साथ होने के लिए बने हैं, तो इसलिए भी वो बहुत ज़्यादा होपफुल रहते हैं। बट अभी फ़िलहाल वो अपनी ग्रोथ पे वर्क कर रहे हैं। लेट्स सी कि रोमांस एंजल की तरफ से आपके लिए क्या मैसेजेस हैं। Engagement, your love life is ascending to the higher level of commitment. तो यस, वो आप, आपके साथ कनेक्टेड होना चाहते हैं। Healing family issues, your love life benefit as you forgive your parents. तो हो सकता है आप दोनों के दरमियान कोई फैमिली इश्यूज़ थे, पेरेंट्स के साथ कोई इश्यूज़ थे जिसकी वजह से इस रिलेशनशिप में आगे नहीं बढ़ पा रहे थे, लेकिन अब वो हो सकता है अगर फैमिली नहीं मान रही थी आपके लिए तो अब वो फैमिली को मनाएंगे, आपके साथ कमिटमेंट के लिए फैमिली को मनाएंगे। और मुझे लगता है कि वो यही मेहनत कर रहे हैं। पास में भी उन्होंने किया लेकिन उसका उनको रिज़ल्ट नहीं मिला, तो वो अब उन्होंने अपने आप को पीछे कर लिया था, वो स्टक हो गए थे। लेकिन अब वो स्टक नहीं रहेंगे, अब वो आपके पास आ, आपके लिए एफ़र्ट लेना चाहेंगे, एफ़र्ट करना चाहेंगे और इस रिलेशनशिप की ग्रोथ करना चाहेंगे। और फैमिली अगर नहीं मान रही थी तो फैमिली को भी वो मनाएंगे और मे बी कि वो इस रिलेशनशिप को एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएं।
यानी इंगेजमेंट लेवल पे लेके जा सकते हैं। सो let's see, यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल के का भी कार्ड डेफिनेटली यस कमिटमेंट मिल सकती है आपको आपके पार्टनर की तरफ से। I am not available, तो ये उनके हार्ट मैसेजेस हैं। वो इस वक्त आपसे कह रहे हैं कि अभी वो आपके लिए अवेलेबल नहीं है, बट वो मेहनत कर रहे हैं। Just being near you is intoxicating, तो वो आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। यस, आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं वो physically. I want to feel that way again, तो वो बिल्कुल वैसे ही फील करना चाहते हैं जैसे वो पहले किया करते थे। It was my fault but I blame you, तो उनको लगता है कि उनका फॉल्ट था बट उन्होंने आप उन्होंने आपको ब्लेम किया। और hope that you can forgive me one day, तो वो यही समझते हैं कि एक ना एक दिन आप ज़रूर उन्हें माफ़ करेंगे। और I bury myself into work to forget you, तो यस, um, जब तक कुछ नहीं हो पा रहा था पाए पा रहा उस वक्त तक वो अपने आप को काम में बिजी रख रहे हैं आपको भुलाने के लिए। तो ये सारे मैसेजेस हैं उनकी तरफ से। सो let's see कि उनका नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है towards you. Please universe guide me, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है। ये देखें, ये दो कार्ड्स आए हैं, ये दो कार्ड जंप आउट होके आए हैं। तो यस, वो आपके लिए बहुत डिटरमाइंड है, आपके लिए एक्शन लेना चाहते हैं, आपकी तरफ बहुत ज़्यादा फिजिकली भी अट्रैक्ट होंगे इन फ्यूचर। यस, वो आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं। Wish, they are wishing to give you commitment. और यस, वो आपकी तरफ फिजिकली बहुत अट्रैक्ट फील uh, करेंगे। यस, वो आपके पास आ सकते हैं, फिजिकल अट्रैक्शन भी आप दोनों को बहुत ज़्यादा फील हो सकती है एक दूसरे की तरफ। या वो आपके लिए इंटीमेट होना चाहते हैं, वो आपके साथ इंटीमेट होना चाहते हैं। यस, वो heal, this person wants to heal the connection. अगर जो कोई भी नेगेटिविटी थी वो हील करना चाहते हैं और उससे निकलना चाहते हैं, उस टॉक्सिसिटी से निकलना चाहते हैं, और दे आर वेरी होपफुल के ये रिलेशनशिप वर्कआउट करेगा। So that was your reading. If it resonates you, please let me confirm in a comment below. Like my video, subscribe my channel. Thanks for watching.